आज हम सर्वो मोटर का एक एक्स्पिरिमेंट करेंगे इसके लिए हमें एक छोटा सा आरसी सर्वो इस्तिमाल करेंगे टावर प्रो एस जी नाइंटी इस नमबर का 9 ग्राम का माइक्रो सर्वो आर्डुनो के स्टार्टर किट के साथ मुझे मिला है इसके साथ तीन अलग-अलग साइज के आर्म्स भी मिले हैं तो इसमें से कोई भी एक आर्म सर्वो के शाफ्ट को जोड लीजिए इस सर्वो से तीन वायरें जुड़ी होती हैं ओरेंज, रेड और ब्राउन ओरेंज कलर की वायर ये सिगनल की वायर होती है और red wire 5V DC के लिए और brown wire ground के लिए इसकी तीनों wireیں एक pin से जुड़ी होती है और इस pin में तो आप तीन wireیں जोड सकते हैं तो इसको Arduino से connect करने के लिए छोटे साइज के तीन wires ले लीजिए इसकी orange color की signal की wire उसको Arduino के 9 नमबर के digital pin से connect कीजिए इसकी red wire Arduino के 5 board से connect कीजिए और इसकी brown wire ground को connect कीजिए wiring पूरा होने पर Arduino के board को अपने computer से USB cable से connect कर लिजिए अब इसके बाद हम इसकी programming करेंगे इसके लिए हम जो program use करने वाले हैं वो आप description box में दिये गए link से download कर सकते हो इस program का नाम है servo.ino ये program कैसे लिखा गया है ये आप उसी link में दिये गए article में पढ़ सकते हो तो ये program download करके उसे Arduino के software में open कर लिजिए और उसके बाद पहले icon पर click कीजिए ये verification का icon है verification पूरा होने पर आपको नीचे हरे रंग की strip में done ऐसे message दिखाए देगा फिर उसके बाद दूसरे icon पर click कीजिए ये upload का icon है इसे click करने पर यह program Arduino के board पर micro controller में upload हो जाएगा upload पूरा होने पर आपको done uploading ऐसे message दिखाए देगा और तुरंत सर्वो का arm घूमता हुआ आपको दिखाए देगा इस program में हमने सर्वो की movement को 0 से लेके 180 तक अलग-अलग angles में control किया है इसके अलावा आप इसके movement की speed भी control कर सकते हो तो आज का यह experiment इस तरह से था अगले वीडियो में हम एक और experiment के बारे में जानकरी लेंगे आपेंगे